IPL 2024 में Rajasthan royals की टीम का पहला मैच होने वाला है लखनऊ सुपर जायंट्स के अगेंस्ट और लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम का भी IPL 2024 में उनका लीग का पहला मैच होने वाला है Rajasthan royals के अगेंस्ट। और ऐसे में आज की इस वीडियो में आज हम इन्हीं दोनों टीम्स के बारे में यानी कि rr और एलएसजी इन दोनों टीम्स की PLAYING XI का कंपेरिजन करने वाला है और देखेंगे कि आखिरकार ऑन पेपर कौन सी टीम ज़्यादा मजबूत दिखाई दे रही है। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी आप सभी ipl फैंस के लिए, rr फैंस के लिए और LSG फैंस के लिए। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम दोनों टीम्स की PLAYING XI देख लेते हैं और फिर बाद में हम दोनों टीम्स का एक एक करके कंपैरिजन करेंगे। तो PLAYING XI आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। rr की टीम की PLAYING XI की बात करें तो Yashasvi Jaiswal, Jos Buttler open करते हुए नजर आएंगे। तीन पर संजू सैमसन, चार पर रियान पराग, पांच पर शिमरन हेटमायर, छह पे रोवमैन पॉवेल, सात पे रविचंद्रन अश्विन, आठ पे ट्रेंट बोल्ट, नौ पे संदीप शर्मा या फिर दोस्तों कुलदीप सेन, इन दोनों में से कोई खिलाड़ी खेल सकते हैं। दस पे आवेश खान, ग्यारह पे यूजी चहल और rr की टीम के इंपैक्ट प्लेयर में आएंगे ध्रुव जुरेल। वहीं पर LSG की टीम की PLAYING XI की बात करें तो Quinton de Kock, Devdutt Padikkal open करेंगे। तीन पर दीपक हुडा, चार पे Kl राहुल, पांच पे मार्कस स्टोइनिस, छह पे निकोलस पूरन, सात पे कृणाल पांड्या, आठ पे मोहसिन खान, नौ पे रवि बिश्नोई, दस पे यश ठाकुर या फिर शिवम मावी और ग्यारह पे नवीन उल हक और उनके इंपैक्ट प्लेयर में आएंगे आयुष बदोनी। तो ये दोनों टीम्स की PLAYING XI रहने वाली है। अब दोस्तों बात करें हम सबसे पहले ओपनर्स के बारे में, तो ओपनर से हम कंपैरिजन करना शुरू करते हैं। तो Rajasthan royals की टीम के लिए ओपन करते हुए नजर आएंगे जॉस बटलर, यशस्वी जायसवाल और लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम के लिए ओपन करने वाले देवदत्त पाडिक्कल और क्विंटन डिकॉक। ये दोनों खिलाड़ी LSG की टीम के लिए ओपन करेंगे। ओपनर्स का कंपेरिजन करें तो क्लियरली Rajasthan royals की टीम के बढ़िया ओपनर, बेटर ओपनर नजर आते हैं। ipl के इस ipl सीजन में देखें तो अगर किसी टीम के पास बेस्ट ओपनर है तो यहाँ पर Rajasthan royals की टीम का नाम ही टॉप पर आएगा। इस टीम के पास बहुत ही अच्छे ओपनर है, तो डेफिनेटली ओपनिंग में rr की टीम को एडवांटेज है, बेटर ओपनर है rr की टीम के पास। तो यहाँ पर rr की टीम को दो पॉइंट जाते हैं। अब दोस्तों अगले कुछ बैट्समैन का कंपैरिजन करें तो नंबर तीन पर rr की टीम के लिए संजू सैमसन आएंगे, वहीं पर नंबर तीन पर LSG की टीम के लिए आने वाले हैं दीपक हुडा। तो यहाँ पर भी संजू सैमसन आगे नजर आते हैं, तो यहाँ पर भी एक पॉइंट rr की टीम को जाता है। नंबर चार का कंपेरिजन करें तो LSG की टीम के लिए Kl राहुल आने वाला है, rr की टीम के लिए रियान पराग आएगा। तो यहाँ पर तो LSG की टीम को बहुत ही बड़ा एडवांटेज नजर आता है। नंबर पांच के कंपेरिजन करें तो rr की टीम के लिए रोवमैन पॉवेल देखने को मिलेंगे, वहीं पर LSG की टीम के लिए मार्कस स्टोइनिस देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर तो डेफिनेटली मार्कस स्टोइनिस आगे नजर आते हैं। रिसेंटली ipl में इनकी बहुत ही अच्छी पहुंच रही है पिछले कुछ ipl सीजन में। वहीं पर नंबर छह का कंपेरिजन करें तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कंपेरिजन है दोनों टीम्स के लिए। इन दोनों खिलाड़ियों ने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। शिमरॉन हेटमायर और निकोलस पूरन, ये दोनों ही वेस्ट इंडियन खिलाड़ियों ने अपनी अपनी टीम के लिए लास्ट ईयर बहुत ही अच्छा पहुंच दिया था। शिमरॉन हेटमायर Rajasthan royals की टीम के लिए बहुत सारे मैचेस फिनिश कर चुके हैं पिछले दो सीजन में। वहीं पर निकोलस पूरन ने भी लास्ट सीजन में बहुत ही बढ़िया पहुंच दी थी। तो यहाँ पर दोस्तों फिफ्टी फिफ्टी का मामला नजर आता है, इसी वजह से दोनों टीम्स को एक एक पॉइंट दिया जाता है। और दोस्तों अब बात करें इंपैक्ट प्लेयर के बारे में तो rr की टीम के लिए ध्रुव जुरेल आएंगे, वहीं पर LSG की टीम के लिए इंपैक्ट प्लेयर में आयुष बदोनी आने वाला है। दोनों ही इंपैक्ट प्लेयर में बैट्समैन ही आने वाला है। तो यहाँ पर अगर इन दोनों खिलाड़ियों का कंपैरिजन करें तो ध्रुव जुरेल आगे नजर आता है। लास्ट ईयर अच्छी पहुंच रही थी, इंडियन टीम के लिए भी खेल चुके हैं, अच्छी पहुंच वहां भी आई है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है। तो यहाँ पर भी Rajasthan royals की टीम आगे नजर आ रही है। तो ओवरऑल बैट्समैन के कंपेरिजन में देखें तो Rajasthan royals की टीम आगे नजर आ रही है। पाँच तीन से यहाँ पर rr की टीम लीड लेती हुई नजर आ रही है।
अब दोस्तों कंपैरिजन करते हैं दोनों टीम्स के स्पिनर्स का। तो यहाँ पर दोनों टीम्स के पास अच्छे खासे स्पिनर है। तो वहीं पर Rajasthan royals की टीम के स्पिनर्स की बात करें तो यूजी चहल और हमें देखने को मिलेंगे रविचंद्रन अश्विन और एलएसजी की टीम के लिए कृणाल पांड्या और रवि बिश्नोई, ये दोनों खिलाड़ी हमें PLAYING XI में खेलते हुए नजर आएंगे। चहल और यहाँ पर रवि बिश्नोई का कंपैरिजन करें तो रवि बिश्नोई बहुत ही अच्छे स्पिनर है, लेकिन चहल तो लेजेंड है भाई, कोई कंपैरिजन बनता ही नहीं, चहल बहुत आगे नजर आते हैं। वहीं पर रविचंद्रन अश्विन और कृणाल पांड्या का कंपैरिजन करें तो यहाँ पर भी कृणाल पांड्या से बहुत आगे नजर आते हैं रविचंद्रन अश्विन। रविचंद्रन अश्विन को ipl का बहुत एक्सपीरियंस है, एज अ स्पिनर भी देखें तो ये तो बहुत ही अच्छे स्पिनर है रविचंद्रन अश्विन। तो यहाँ पर स्पिन मामले में भी Rajasthan royals की टीम आगे नजर आ रही है। दो जीरो से rr की टीम स्पिन डिपार्टमेंट में भी हमें लीड करती हुई नजर आ रही है।
स्पिन के
बाद दोस्तों हम कंपैरिजन करते हैं फास्ट बॉलिंग का। तो सबसे पहले दोनों टीम्स के फास्ट बॉलर्स की बात करें तो ट्रेंट बोल्ट और हम मोहसिन खान का कंपैरिजन करें तो मोहसिन खान भी बहुत ही अच्छे गेंदबाज है, ट्रेंट बोल्ट भी बहुत ही बढ़िया गेंदबाज है। लेकिन ओवरऑल हम ipl के भी स्टैट्स देखें तो यहाँ पर तो ट्रेंट बोल्ट बहुत आगे नजर आते हैं, लेकिन मोहसिन खान भी बहुत ही ज़बरदस्त गेंदबाज है, अच्छी स्पीड है, अच्छी पेस है। लेकिन यहाँ पर एक्सपीरियंस के साथ जाएंगे तो डेफिनेटली ट्रेंट बोल्ट आगे नजर आते हैं। With the new ball Trent Boult बहुत ही तगड़े बॉलर है, दस में से नौ बार आपको ये पहले ओवर में ज़रूर विकेट देंगे। लेकिन मोहसिन खान भी अच्छे गेंदबाज है, लेकिन दोनों के कंपैरिजन में मुझे तो ट्रेंट बोल्ट आगे नजर आ रहा है। वहीं पर दोस्तों हम कंपैरिजन करें यश ठाकुर या फिर शिवम मावी का, यहाँ पर हम संदीप शर्मा और कुलदीप सेन से इन दोनों खिलाड़ियों से कंपैरिजन करें तो यहाँ पर भी Rajasthan royals की टीम के ही ये पेसर आगे नजर आते, चाहे संदीप शर्मा खेले या फिर कुलदीप सेन खेले, इन दोनों में से कोई भी एक खेलता है और वहां से भी शिवम मावी खेले या यश ठाकुर खेले तो यहाँ पर तो कंपैरिजन में rr की टीम के पेसर थोड़ा आगे नजर आते हैं। एक्सपीरियंस भी बहुत ज़्यादा है और ipl में इन्होंने संदीप शर्मा ने तो स्पेशली अच्छी पहुंच दे रखी है। तो यहाँ पर भी Rajasthan royals की टीम के बॉलर आगे नजर आ रहे हैं। अगला कंपैरिजन करें, कंपैरिजन करते हैं हम नवीन उल हक और आवेश खान का। दोनों ही बहुत ही पिटाऊ बॉलर है, दोनों को ही काफ़ी ज़्यादा रन पड़ते हैं। लेकिन अगर हम इन दोनों ही खिलाड़ियों का कंपेरिजन करें तो कहीं ना कहीं मुझे तो आवेश खान बेटर ही बॉलर नजर आते हैं। यहाँ पर भी मुझे Rajasthan royals की टीम लीड लेती हुई नजर आ रही है। अगले एक और कंपैरिजन करें, ऑलराउंडर है मार्कस स्टोइनिस और rr की टीम के रोमन पॉल। रोमन पॉल बहुत ज़्यादा बॉलिंग नहीं डालते, लेकिन ठीक ठाक मीडियम पेस कभी कभी एक आध ओवर डाल देते हैं। यहाँ पर तो डेफिनेटली मार्कस स्टोइनिस बहुत आगे, क्योंकि मार्कस स्टोइनिस एक बढ़िया प्रॉपर ऑलराउंडर है। तो यहाँ पर लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम को एक लीड जाती है। तो यहाँ पर फास्ट बॉलिंग के कंपेरिजन में भी Rajasthan royals की टीम थ्री वन से लीड करती हुई हमें दिखाई दे रही है।
तो
ओवरऑल हमने सभी डिपार्टमेंट का कंपेरिजन कर लिया। तो ओवरऑल हम कंपेरिजन करें तो बैट्समैन का कंपेरिजन करें तो वहां पर भी पाँच तीन से Rajasthan royals की टीम आगे नजर आती है। फास्ट बॉलिंग का कंपैरिजन करें वहां पर भी थ्री वन से rr की टीम आगे नजर आ रही है और स्पिन बॉलिंग में भी Rajasthan royals की टीम टू जीरो से लीड करती हुई नजर आ रही है। तो ओवरऑल दस चार से Rajasthan royals की टीम लीड करती हुई नजर आ रही है सभी डिपार्टमेंट का कंपैरिजन करने के बाद। तो ऑन पेपर तो Rajasthan royals की टीम बढ़िया बेटर नजर आ रही है, लेकिन दोस्तों ऑन फील्ड कुछ भी हो सकता है, स्पेशली ipl में, क्योंकि कई बार कोई एक ऐसा इंडिविजुअल आ जाता है जो सिंगल हैंडेडली अपनी टीम को मैच जिता सकता है। लेकिन ऑन पेपर बात करें, दोनों टीम्स का कंपैरिजन करें, मैन टू मैन कंपैरिजन करें, दोनों टीम्स की PLAYING XI comparison करें पेपर पर, तो Rajasthan royals की टीम अभी आगे नजर आ रही है। आपकी क्या राय है, आपके मुताबिक कौन सी टीम की PLAYING XI बेटर नजर आ रही है, लखनऊ सुपर जायंट्स या Rajasthan royals, वो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आपकी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर से लाइक शेयर एंड चैनल पर नहीं हो, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना।